हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Vaibhav and welcome back to Target for IQ। हम CrPC यानी न्यू CrPC की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले मैं एक लेक्चर रिकॉर्ड कर चुका हूं जिसमें हमने इंडेक्स का कंपैरिजन किया था कि न्यू CrPC और ओल्ड CrPC में क्या डिफरेंस है, क्या नए सेक्शंस ऐड हुए हैं, क्या चैप्टर नंबर की सीक्वेंस बदली है या नहीं बदली, वो सब हमने इससे पहले वाली वीडियो में डिस्कस किया था। आई होप आप सबने वो वीडियो देख ली होगी। आज सीरीज़ का ये सेकंड लेक्चर है जिसमें हम बेयर एक्ट की रीडिंग करेंगे कि क्या चेंजेस आए हैं और हमें बेयर एक्ट कैसे पढ़ना चाहिए। ठीक, आइए शुरुआत करते हैं। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, ठीक, और इसका एक्ट नंबर है 46 ऑफ 2023। तो ये जो होता है आपका भारतीय नागरिक संहिता, नागरिक सुरक्षा संहिता, यानी कि ये, इसको हम बोलते हैं शॉर्ट टाइटल। ठीक है, क्योंकि बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं शॉर्ट टाइटल और लॉन्ग टाइटल होता क्या है। तो जो ये लिखा है दी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, इसको बोलते हैं हम शॉर्ट टाइटल। ठीक, फिर बात आती है सर लॉन्ग टाइटल किसे बोलते हैं? लॉन्ग टाइटल बोलते हैं जो हमारा प्रियम्बल में लिखा है, यानी कि अगर हम बात करें प्रियम्बल में लिखा क्या है, ये लिखा है, यानी कि the act to consolidate and amend the law relating to criminal procedure. ये हो गया हमारा लॉन्ग टाइटल। ठीक, एक तरफ है शॉर्ट टाइटल, एक तरफ है लॉन्ग टाइटल। तो शॉर्ट टाइटल होता है जो एक्ट है उसका क्या नाम है, ठीक, और लॉन्ग टाइटल होता है कि उस एक्ट का उसका प्रियम्बल क्या है, प्रियम्बल क्या बोलना चाहता है, उसको हम बोलते हैं लॉन्ग टाइटल। ठीक, अब लॉन्ग टाइटल में भी क्या लिखा है, the an act to consolidate and amend the law relating to criminal procedure. अब बात करते हैं ये कंसोलिडेट क्या होता है, कि लिख तो दिया है इसमें कंसोलिडेट, बट इसका मतलब क्या है, यानी कि इस कंसोलिडेट का वर्ड का मतलब क्या है। देखो, कंसोलिडेट का मतलब होता है कि कोई चीज़ जो इधर बिखरी हुई है उधर बिखरी हुई है उसको इकट्ठा करके एक जगह रख देना, कंसोलिडेट करके रखना। ठीक, तो जो हमारा न्यू CrPC है वो कंसोलिडेट है, यानी कि अगर हम बात करें तो एक ये एग्जॉस्टिव लॉ बन चुका है, यानी कंप्लीट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने कंसोलिडेट वर्ड यूज किया है। दूसरा वर्ड हमने जो यूज किया है वो किया है अमेंड, कि अगर फ्यूचर में हमें ज़रूरत पड़ी तो हम इस BNSS को अमेंड कर सकते हैं अपनी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। ठीक, तो अमेंड कौन कर सकता है? ये जो एक्ट लेकर आया है, कौन लेकर आए हैं इस एक्ट को? हमारे पार्लियामेंट लेकर आए हैं, स्टेट लेजिस्लेचर या प्रेसिडेंट?
ये सब तो पता होगा कि एक्ट बिल एक्ट में कैसे कन्वर्ट होता है, ठीक। पर इसमें मैं आपको आगे बढ़ने से पहले कुछ समझाना चाहूँगा कि चीज़ें काम कैसे करती हैं। जैसे कि शेड्यूल सेवन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। वहाँ पर क्या है, तीन लिस्ट दे रखी है। पहली लिस्ट है, ठीक, ये तीन लिस्ट हैं, स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट। यानी कि जो सेंटर से रिलेटेड एक्ट्स हैं वो आएंगे हमारे यूनियन लिस्ट में, ठीक। जो स्टेट से रिलेटेड एक्ट्स हैं, बिल हैं, वो आते हैं स्टेट लिस्ट में, और कंकरेंट में आते हैं इन दोनों से रिलेटेड। यानी कि स्टेट के पास जो कंकरेंट लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स आएंगे, यानी कि उसमें जो अगर फेर बदल करना है, कोई अमेंडमेंट करना है, तो दोनों कर सकते हैं, स्टेट भी कर सकता है और यूनियन भी कर सकता है। उसको उन एक्ट्स को बोलते हैं हम, उन एक्ट्स को हम कंकरेंट लिस्ट में लेकर आते हैं, ठीक। तो जो हमारी बीएनएसएस है उसमें जो अमेंडमेंट दे रखा है, अमेंडमेंट कौन ला सकता है फिर? तो अमेंडमेंट दोनों ला सकते हैं, सेंटर चाहे तो अमेंडमेंट आ सकता है और अगर स्टेट चाहे तो भी अमेंडमेंट आ सकता है। तो याद रखना, अगर बीएनएसएस में कोई अमेंडमेंट होगा तो वो दोनों अथॉरिटी के पास पावर है, दोनों गवर्नमेंट के पास पावर है। क्यों? क्योंकि शेड्यूल सेवन में ये सब दे रखा है। आई होप समझ में आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। ये जो था शॉर्ट टाइटल, एक मिनट, जो मैंने शॉर्ट टाइटल बताया यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी, ठीक। फिर मैंने लॉन्ग टाइटल बताया, लॉन्ग टाइटल में कंसोलिडेट बताया और अमेंडमेंट बताया कि कौन अमेंड कर सकता है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। फिर एक आता है, वैसे क्वेश्चन बनता नहीं है पर कभी कभी पूछ लेते हैं, एक्ट नंबर क्या है? तो एक्ट नंबर है 46। जो पुरानी CrPC था उसका एक्ट नंबर था 2, और अब जो न्यू CrPC है जिसे BNSS बोलते हैं उसका एक्ट नंबर है 46, ठीक है। अब हम सेक्शन नंबर्स के साथ चलेंगे। पहला सेक्शन है जिसकी हेडिंग है short title extent and commencement, ठीक है। शॉर्ट टाइटल हमने पढ़ लिया, क्या है? भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, ये हमारा हो गया शॉर्ट टाइटल। अब एक्सटेंट, कि ये कहाँ तक एक्सटेंड होगा, अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये एक्सटेंशन यानी कि जो CrPC, नई CrPC आई है हमारे भारत में लागू हुई है, ये किस किस क्षेत्र, किस किस स्टेट तक लागू होगी, ये उस बारे में बात करता है, यानी कि सेकंड क्लॉज। फर्स्ट क्लॉज बात कर रहा था हमारी शॉर्ट टाइटल की, सेकंड क्लॉज बात करता है एक्सटेंशन की, कहां कहां तक ये लागू हो सकता है। तो क्या लिखा, द प्रोविजंस ऑफ दिस संहिता यानी new CrPC shall not apply. ये पहले हमें पढ़ना है यहां से लेकर यहां तक, और फिर हमें स्टार्ट करना है यहां से लेकर यहां तक, यानी कि other than those relating to, इनको अभी छोड़ देना है समझने के लिए, ठीक। तो क्या लिखा है, the provisions of this Sanhita shall not apply, यानी कि जो इस CrPC में, न्यू CrPC में जो जो लिखा है ये अप्लाई नहीं होगा। कहाँ अप्लाई नहीं होगा? To the state of Nagaland and to the tribal areas, यानी कि नागालैंड जो स्टेट है वहां पे CrPC अप्लाई नहीं होगा, और जो ट्राइबल एरियाज हैं, जो गवर्नमेंट ने जिन एरियाज को ट्राइबल एरियाज बना रखा है वहां पे भी अपना न्यू CrPC अप्लाई नहीं होगा। फिर बात आती है कि साहब, कि सर क्या पूरा ही CrPC अप्लाई नहीं होगा? नहीं, पूरा तो नहीं, बट ये जो चैप्टर्स है ना, चैप्टर 9, चैप्टर 11 और चैप्टर 12, ये अप्लाई होंगे। सिर्फ ये तीन चैप्टर्स हैं जो अप्लाई होंगे, other than these three chapters और कुछ अप्लाई नहीं होगा। देखो जो ओल्ड CrPC था और जो अब न्यू CrPC है, इसमें अब क्या डिफरेंस आया? ये जो लिखा है ना क्लोज टू में, यहाँ से यहाँ तक, डिट्टो यहाँ पे ओल्ड में भी सेम था और न्यू में भी सेम है। डिफरेंस क्या है? ये जो चैप्टर नंबर्स हैं, ओल्ड में था चैप्टर 8, चैप्टर 10 और चैप्टर 11, बट अब न्यू में हो चुका है चैप्टर 9, चैप्टर 11 और चैप्टर 12। तो ये प्री का आपका प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना है। छोटे छोटे चेंजेस हुए हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं। इनको एक तरफ आप लिखते रहो, या अपनी आपके पास बेयर एक्ट है, अगर नहीं आपने परचेज कर लिया तो वहां पे अंडरलाइन करते रहो। अब बात आती है कि हमने क्या क्या पढ़ा कि पूरा CrPC अप्लाई नहीं होगा, सिर्फ तीन चैप्टर्स को छोड़ के, यानी वो जो तीन चैप्टर्स हैं वो अप्लाई होंगे, उसके अलावा CrPC में कुछ अप्लाई नहीं होगा। उसके बाद क्या लिखा है, but the concern state government may by notification apply such provisions और any of them to the whole और part of the state of Nagaland and such tribal areas as may be. इसमें क्या लिखा है? इसमें लिखा है कि जो हमारे स्टेट ऑफ नागालैंड है और जो ट्राइबल एरियाज हैं वहां पे सिर्फ तीन चैप्टर्स अप्लाई होंगे, न्यू, न्यू के अकॉर्डिंग चैप्टर 9, चैप्टर 11 और चैप्टर 12, ठीक। इसके अलावा कुछ अप्लाई नहीं होगा। बट यहाँ पे एक और चीज़ बोली गई है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे, कौन सी स्टेट, कोई सी भी स्टेट, ठीक, यानी कि स्टेट ऑफ नागालैंड या ट्राइबल एरिया, जहाँ पे जिन स्टेट में ट्राइबल एरियाज को बोला गया है, अगर वो कंसर्न स्टेट स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो बाय नोटिफिकेशन ये बोल सकती है कि आज से चैप्टर 2 या चैप्टर 10 या चैप्टर 27 या चैप्टर 39 ये अप्लाई होंगे, ठीक। जनरली क्या है, जनरली भाई 3 चैप्टर्स ही अप्लाई होंगे, उसके अलावा कुछ अप्लाई नहीं होगा। बट अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे, जहां पर कौन कौन सी स्टेट गवर्नमेंट, या तो स्टेट ऑफ नागालैंड की या वो स्टेट गवर्नमेंट जहां पे ट्राइबल एरियाज डिक्लेयर किए गए हैं, वो स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहें तो वो एक नोटिफिकेशन इशू करेंगे और उस नोटिफिकेशन में जो जो चैप्टर नंबर्स मेंशन कर रखे हैं आज से फिर वो चैप्टर्स स्टेट ऑफ नागालैंड और ट्राइबल एरियाज पे अप्लाई हो जाएंगे। आई होप समझ में आया होगा, ठीक। अब एक्सप्लेनेशन, स्टेट ऑफ नागालैंड तो बताना कुछ जरूरी नहीं कि होता क्या है स्टेट ऑफ नागालैंड, ठीक। ट्राइबल एरियाज के ट्राइबल एरियाज क्या होते हैं सर वो बता दो। तो एक्सप्लेनेशन में ट्राइबल एरियाज बताया गया है कि ट्राइबल एरियाज क्या है। तो यहाँ पे लिखा है it means the territories which immediately before twenty first January 1972 were included in the tribal areas of Assam. यानी कि जो असम की ट्राइबल एरियाज है उसमें अगर 21 जनवरी 1972 से पहले जो जो टेरिटरीज ऐड हो गई हैं, यानी ट्राइबल एरियाज ऑफ असम में जो जो अदर टेरिटरीज ऐड हो गई एज अ ट्राइबल एरिया, तो उनको हम ट्राइबल एरिया बोलेंगे, ठीक। अब बात आती है ट्राई ट्राइबल एरिया कहां पर बताया गया, ये बताया गया है para 20 of six schedule of the constitution, यानी कॉन्स्टिट्यूशन को जो सिक्स्थ शेड्यूल है उसका पैरा 20 में ट्राइबल एरियाज के बारे में बताया गया। तो यहाँ पे क्या बताया कि वो एरियाज जो ट्राइबल एरिया ऑफ असम में इंक्लूड हो गए थे 21 जनवरी 1972 से पहले, उनको भी हम ट्राइबल एरियाज मानेंगे, ठीक। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, सॉरी नेक्स्ट क्लॉज की। इसमें लिखा है it shall come into force. ये तो हमें पता है कि CrPC जो न्यू CrPC है वो कब से एनफोर्स हो रही है, ठीक, कब से हो रही है ये कमेंट बॉक्स में बताना। अब सेकंड जो हमारा सेक्शन है वो बात करता है Definition से, ठीक। इस Definition क्लॉज में 5 नए डेफिनेशंस ऐड हुए हैं और ये इंपॉर्टेंट बन जाता है एग्जाम प्री और मेंस दोनों के लिए, ठीक। अब क्या क्या नया ऐड हुआ है उस बारे में पढ़ते हैं।
तो पहला ही यानी कि सेक्शन का, यानी section 2 का क्लॉज 1 सब क्लॉज ए। अब हमें कैसे पढ़ना है, section 2 का क्लॉज 1 और उसका सब क्लॉज ए, फिर sub clause B, sub clause C, और ये ए बी सी होने के बाद लास्ट में फिर section 2 का क्लॉज 2 भी है। पहले ये नहीं था, पहले सिर्फ ए बी सी डी ऐसे नंबर्स, न्यूमेरिक नंबर्स थे, बट अब section 2 का क्लॉज 1 सब क्लॉज ए है, फिर section 2 का क्लॉज 2 हो चुका है। पहले नहीं था, पहले सिर्फ अल्फाबेटिकली 2A 2B 2C ऐसे था, ठीक। तो ये थोड़ा सा एक डिफरेंस आया है। तो क्या लिखा है सब क्लॉज ए में, ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स, यानी कि इसकी Definition अगर पूरे CrPC में कहीं पे भी लिखा आ गया ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स, तो इसका क्या मतलब है, तो वो पढ़ते हैं हम। इसका मतलब क्या है, शैल इंक्लूड। तो पहले तो ये देखो यहाँ पे लिखा है शैल इंक्लूड, यानी कि एक इंक्लूसिव Definition है, यानी कि इसमें कुछ भी इंक्लूड किया जा सकता है, इन्होंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया, ठीक। तो क्या बोला है, shall include use of any communication device for the purposes of video conferencing, recording of process of identification, search and seizure और एविडेंस, फिर ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन और and for such other purpose and by such other means, ठीक। तो इसमें क्या लिखा है, shall include use of any communication device, यानी कि कोई भी अगर आप कम्युनिकेशन डिवाइस यूज कर रहे हो, किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हो, जिससे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो सके, ठीक। वीडियो कॉन्फ्रेंस एक डिवाइस से तो होगी, ऐसा तो है नहीं कि दो लोग बैठ गए वीडियो कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हो गई, उसके लिए एक डिवाइस चाहिए। तो उसी डिवाइस की बात करी गई है कि कोई भी कम्युनिकेशन डिवाइस होना चाहिए, और वो किस लिए यूज कर रहे हो डिवाइस को, जिससे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो सके, या आप किसी आइडेंटिफिकेशन का जो प्रोसीजर होता है कि क्या हमें कोई इंसान का आइडेंटिफिकेशन पढ़ाना, आइडेंटिफिकेशन करना है, तो वो हम CrPC में पढ़ेंगे कैसे होता है क्या होता है, बट उसके लिए भी ना रिकॉर्डिंग ज़रूरी है। तो अगर हम वो कम्युनिकेशन डिवाइस को आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो, या सर्च और सीजर कि किसी जगह को सर्च कर रहे हैं या किसी प्रॉपर्टी को सीज कर रहे हैं तो उसकी भी वीडियोग्राफी बनेगी, तो वो, या ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, ठीक, अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेट कर रहे हैं और उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो। और यहाँ पे एक और इन्होंने चीज़ लिख दी है, यहाँ पे इसका एम्बिट यानी इसका स्कोप बहुत बड़ा कर दिया, वाइड कर दिया। कैसे वाइड कर दिया है, क्योंकि इन्होंने क्या मेंशन कर दिया है, and for such other purposes and by such other means as state government may by rules provide.
यानी कि ये जो मैंने बताया video conferencing, identification, search seal और ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, इसके अलावा भी और चीज़ें हो सकती हैं अगर स्टेट गवर्नमेंट अपने रूल्स लेकर उसमें ऐड कर दे। क्यों? क्योंकि एक इंक्लूसिव Definition है। स्टार्टिंग में ही लिखा है शैल इंक्लूड, ठीक, कि ये चीज़ें तो हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है, आइडेंटिफिकेशन कर रहे हो अगर तो उसमें रिकॉर्डिंग होएगी, सर्च सीज कर रहे हो उसमें होएगी, बट इसके अलावा भी अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे कि आज से हम इसको भी इंक्लूड कर रहे हैं तो वो भी इंक्लूड हो सकता है। तो इन्होंने ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स में कुछ भी नहीं छोड़ा, क्योंकि ये इसको इंक्लूसिव Definition बना दिया, स्टार्टिंग में ही शैल इंक्लूड करके स्टार्ट कर दिया। ठीक, अब बात करते हैं नया दूसरा नई नई चीज़ क्या आई है, सब क्लोज बी में आया है बेल। पहले Definition में नहीं था बेल, हम सिर्फ प्रोविजंस में पढ़ते थे कि किसको बेल मिलने है किसको नहीं, और सबको पता भी था बेल होता क्या है, बट अब इन्होंने Definition दे दी, एग्जाम में आएगा तो आपको ऐसे ही उसको एक्सप्रेस करना पड़ेगा। तो क्या लिखा है, bail means release of a person accused of और suspected of commission of an offence from the custody of law upon certain conditions, यानी कि upon certain conditions imposed by an officer और कोर्ट। ठीक, तो दूसरी बात हमें क्या क्लियर हुई, हमें क्लियर हुआ कि ये जो हमारा बेल है कौन दे सकता है, ऑफिसर, और इसके अलावा कोर्ट। ठीक, on execution of such person of a bond और बेल बॉन्ड, बॉन्ड और बेल बॉन्ड। अभी तक कुछ समझ में नहीं आया क्योंकि मैंने समझाया नहीं है। ठीक है, तो बेल क्या होता है, बेल होता है अगर कोई इंसान कस्टडी में है किसी की, ठीक, किसी की मतलब पुलिस की कस्टडी में, ठीक, तो अगर कोई इंसान कस्टडी में है और उसको रिलीज करना है, उस कस्टडी से रिलीज करना है, ठीक, तो उसको रिलीज करने के लिए हमें कुछ कंडीशंस लगानी होंगी। क्या, कैसी कंडीशंस, कि हम आपको छोड़ रहे हैं बट आपकी जब जब तारीख लगेगी आप कोर्ट में पर्सनली उपस्थित होगे। ऐसा नहीं कि आपने बोल दिया मेरा एडवोकेट तो प्रेजेंट है, नहीं, अगर कंडीशन में मेंशन है कि आपको पर्सनली कोर्ट में उपस्थित होना है तो होना है, क्योंकि कंडीशन लगाई गई हुई है। और क्या कंडीशन हो सकती है कि आपको जब तक आपका ट्रायल चल रहा है आपको अपना स्टेट छोड़ के नहीं जाना, ऐसी बहुत सारी कुछ कंडीशंस हो सकती हैं, कंडीशंस बट रीजनेबल होनी चाहिए। ठीक, तो अगर कोई इंसान कस्टडी में है और एक्यूज्ड है, हम्म, दो कंडीशन दिए हैं क्लॉज सब क्लॉज बी में, दो कंडीशंस क्या हैं, पहला कि इंसान एक्यूज्ड होना जरूरी है, दूसरा सस्पिशियस, यानी कि उस पर हमें शक है कि जो ऑफेंस है ना शायद इसी ने किया है, ठीक। यहाँ पे दो व्यक्तियों की बात करी गई है, पहला एक्यूज्ड जो अपराधी है, दूसरा सस्पिशियस इंसान जिस पे शक है कि हाँ शायद इस इंसान ने ऑफेंस किया है, ठीक। तो अगर ऐसे दो व्यक्ति कस्टडी में हैं तो उनको हम रिलीज कर सकते हैं। रिलीज करने की क्या कंडीशन, कुछ कंडीशंस लगाएंगे, ठीक। कौन लगाएगा? जो ऑफिसर जो रिलीज कर रहा है वो, या कोर्ट, ठीक। ये समझ में आ गया। फिर जो इस इंसान को छोड़ रहे हैं उसको क्या करना पड़ेगा, उसको ये जो बॉन्ड है ना और ये बेल बॉन्ड है, इसको भी एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, ठीक। बेल में छुटने के लिए आपको कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेंगी और बेल के साथ साथ आपको बॉन्ड और बेल बॉन्ड भी भरना पड़ेगा। अब ये बे, आ, बेल बॉन्ड और बॉन्ड है क्या, ये डेफिनेशन क्लॉज में हम पढ़ेंगे, बट अभी इतना समझो कि बेल कैसे मिलेगी। कोई कस्टडी में है, कौन कस्टडी में है, चाहे वो एक्यूज्ड हो या कोई भी सस्पिशियस पर्सन हो कि इसने ऑफेंस किया है, और अगर उसे छोड़ना है तो उसे कौन छोड़ सकता है, ऑफिसर यानी पुलिस ऑफिसर या कोर्ट, जिस कोर्ट के सामने लेकर आए हैं। कैसे छोड़ेंगे, कुछ कंडीशंस उस पर इंपोज करेंगे कि आप ये हरकतें नहीं करोगे, आपको कोर्ट में टाइम पर आना है, ठीक। तो वो इंसान बोलेगा जी हाँ मैं ये सब कंडीशंस फुलफिल कर रहा हूँ, और वो इंसान फिर बॉन्ड और बेल बॉन्ड भी एग्जीक्यूट करेगा, तभी उसको बेल मिलेगी, ठीक। I hope समझ में आया होगा कि बेल कैसे है मिलती है और उसमें क्या क्या चेंजेस किए हैं। अब हम पढ़ेंगे, I am sorry, अब पढ़ते हैं हम सब क्लॉज सी, जिससे बात करी गई है बेलेबल ऑफेंस, ठीक। तो बेलेबल ऑफेंस क्या होता है, ये पहले भी था ये अब भी है। Means an offence which is shown as bailable in the first schedule. जैसे हमें पता है CrPC में दो शेड्यूल है, ठीक। तो जो पहला शेड्यूल है ना उसमें मेंशन किया गया है कि किन किन ऑफेंसेस में आपको बेल मिलेगी, कौन कौन से ऑफेंस कॉग्निजेबल हैं, कौन नॉन कॉग्निजेबल है, ठीक। वो फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे भी बोला गया बेलेबल ऑफेंस हम उन ऑफेंसेस को बोलेंगे जिसमें फर्स्ट शेड्यूल में बताया गया है कि ये ऑफेंसेस बेलेबल हैं, ठीक। या फिर और, यानी इसके अलावा और कुछ भी हो सकता है, और which is made bailable by any other law for time being in force. देखो अभी तो हम CrPC में पढ़ रहे हैं कि CrPC यानी कि आईपीसी में जो ऑफेंस हुआ कि अब वो ऑफेंस बेलेबल है या नहीं, वो कौन बताएगा, फर्स्ट शेड्यूल बताएगा। यहाँ पे लिखा है कि वो बेलेबल है या नहीं, ये बताएगा हमारा फर्स्ट शेड्यूल, ठीक। अब क्या अपराध सिर्फ आईपीसी में होते हैं? क्या आईपीसी के अलावा कोई ऐसे एक्ट्स नहीं है जहाँ पे अपराध होते हो? तो हैं, क्यों नहीं है भाई। जुवेनाइल हो गया, पोक्सो हो गया, आर्म्स एक्ट हो गया, ऐसे बहुत क्रिमिनल लॉज हैं जो ऑफेंस के बारे में बताते हैं, ठीक। तो यहाँ पे वही बताया गया, बेलेबल ऑफेंस वो होगा, पहली कंडीशन या तो वो फर्स्ट शेड्यूल में बताया गया कि ये बेलेबल है, या फिर यानी दूसरी कंडीशन क्या होगी कि अदर लॉज में, ये जो अदर लॉज है यानी अपना आर्म्स एक्ट हो गया, ठीक, अगर उसमें भी बेलेबल बताया गया तो उस ऑफेंस को भी हम बेलेबल मानेंगे, यानी स्पेशल लॉज बोल लेते हैं। एक तरफ CrPC है, एक तरफ स्पेशल लॉ है, और कोई ऑफेंस अगर आईपीसी में हुआ है तो वो CrPC के शेड्यूल वन में बताया गया है कि ये बेलेबल है या नहीं, जाके चेक कर लो, ठीक। बट अगर कोई ऐसा ऑफेंस हुआ है जो आईपीसी में है ही नहीं, तो अब हम देखेंगे वो जो ऑफेंस घटित हुआ है वो कौन से एक्ट में आता है, जैसे आर्म्स एक्ट में हो गया या एनडीपीएस एक्ट हो गया, ठीक। तो अब हम वहां जाके देखेंगे कि वहां पर क्या बताया गया, वो जो ऑफेंस हुआ है जो आईपीसी में बताया नहीं है, तो जो एनडीपीएस एक्ट में बताया गया कि तो वो वहां पर बेलेबल है या नहीं, वो हम वहां पर जाके देखेंगे। तो यहाँ पे यही चीज बताई गई है। फिर आता है बेल बॉन्ड, जहां पे हमने कहाँ पढ़ा था, हमने बेल में कि भाई बेल के साथ साथ उसे बेल बॉन्ड भी एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। तो बेल बॉन्ड क्या होता है? Bail bond means an undertaking for release with surety. पहले तो ये पढ़ते हैं श्योरिटी कौन क्या होता है। श्योरिटी अगर आ, हम सपोज मैं अगर मुझे रिलीज बेल बेल चाहिए तो बेल के साथ साथ मुझे एक ऐसा व्यक्ति भी चाहिए जो मेरे बिहाफ पर गारंटी ले कि हाँ ये इंसान आपकी कोर्ट में उपस्थित होगा, यानी मेरे साथ साथ कोई मेरा फ्रेंड या मेरे रिलेटिव या मेरे माता पिता, इनमें से कोई एक इंसान श्योरिटी बनेगा कि हाँ इसके बिहाफ पर इसकी जगह मैं गारंटी ले रहा हूँ कि ये कोर्ट में टाइम से टाइम आएगा, ठीक। तो उसको तो बोलते हैं हम श्योरिटी। तो क्या लिखा है, bail bond means undertaking for release with surety, यानी कि वो अंडरटेकिंग देगा। क्या देगा, जो हमने कंडीशन लगाई थी कि हाँ मैं टाइम से कोर्ट में उपस्थित होऊंगा या जो भी कंडीशंस हैं वो फुलफिल करते हुए, और एक श्योरिटी लेकर आएगा और बेल बॉन्ड अपना एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक। ई में है बॉन्ड। बॉन्ड क्या होता है? बॉन्ड होता है मीन्स अ पर्सनल बॉन्ड और undertaking for release without surety, यानी कि हमें बॉन्ड भरते समय श्योरिटी की जरूरत नहीं है। बेल बॉन्ड में श्योरिटी की जरूरत थी और हमें बॉन्ड में श्योरिटी की जरूरत नहीं है, ठीक। तो अब वो डिपेंड करता है जब हमें बेल मिलेगी तो हमें क्या श्योरिटी के साथ जाना है या विदाउट श्योरिटी। ये कौन डिसाइड करेगा, जो छुट रहा है वो या जो बेल दे रहा है वो, जो जो बेल दे रहा है। अगर कोई पुलिस ऑफिसर बेल दे रहा है तो वो डिसाइड करेगा कि आप विद श्योरिटी जाओगे या विदाउट श्योरिटी, ठीक। I hope इतना समझ में आया होगा। अब पढ़ते हैं चार्ज। आज की क्लास में हम चार्ज तक पढ़ेंगे, ठीक। चार्ज पहले भी यही Definition थी और अब भी यही Definition है। तो एक क्या लिखा है इसमें, charge includes any head of charge when charge contains more head than one. ये एक इनकम्प्लीट सी अनसेटिस्फैक्ट्री Definition है। जब इतना चेंज किया है तो I guess charge change करने में भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी, बट यहाँ पे जो दे रखा है अब हमें वही पढ़ना पड़ेगा। तो क्या लिखा है, any head of charge when charge contains more head than one. इसको समझने के लिए ऐसा करते हैं, यही समझा देता हूँ मैं आपको। जैसे क्या होता है, कोर्ट है, ठीक। अब चार्ज, पहली बात तो हमें ये समझना है कि चार्ज बनाता कौन है, कि कोई पुलिस ऑफिसर बनाएगा या इन जो पार्टीज हैं वो ही अपने आप चार्ज बना के कोर्ट में सबमिट करेंगी या कोर्ट बनाता है, पहले ये जानना ज़रूरी है। तो जो चार्ज होता है उसको ना तो पुलिस ऑफिसर बनाता है ना ही पार्टीज बनाती हैं, वो काम होता है कोर्ट का। जब कोर्ट के सामने पुलिस रिपोर्ट सबमिट हो जाती है, एविडेंसेस दिखते हैं उसमें, उस बेसिस पे कोर्ट डिसाइड करता है कि चार्ज क्या बनेगा, इस पे मर्डर का चार्ज लगेगा या थेफ्ट का लगेगा, वो डिसाइड करता है कोर्ट। तो याद रखना, चार्ज हमेशा सिर्फ कोर्ट बनाता है, उसके अलावा और कोई नहीं। तो जो ये दे रखा है ना इसमें any head of charge when charge contains more head than one, तो यहाँ पे अगर मैं आपको बोलूँ सिंपल सा, हेड का क्या मतलब है, तो हेड का मतलब है यहाँ पे सेक्शन, हेड का मतलब है यहाँ पे सेक्शन। कभी कभी ऐसा ऑफेंस होता है जिसमें एक ही सेक्शन की जरूरत होती है कि भाई इसने अपराध किया थेफ्ट का। कभी कभी ऐसा होता है कि एक ऑफेंस में बहुत सारे सेक्शंस इंक्लूड हो जाते हैं, मतलब ठीक है, जैसे कि भाई उसने थेफ्ट भी कर दिया या उसने रॉबरी भी कर दी, डेकोइटी भी कर दी, उसके साथ मर्डर भी कर दिया। तो जब एक ऑफेंस में एक से ज़्यादा सेक्शंस हो जाते हैं या फिर एक ही ऑफेंस में एक ही सेक्शन रहते हैं, तो हम उसको बोलते हैं चार्ज। CrPC में इसको ऐसे ही बताया गया है और मैं भी आपको अब ऐसे ही समझा रहा हूँ। याद रखना, ये जो हेड होता है, हेड का मतलब होता है सेक्शन। तो इसका क्या मतलब है, सेक्शन मतलब कि एक ऑफेंस में एक सेक्शन का भी ऑफेंस हो सकता है और एक ही क्राइम में एक से ज़्यादा ऑफेंसेस भी इंक्लूड हो सकते हैं, ठीक। तो उसको हम बोलते हैं चार्ज। बाकी के जो ये Definition clause हैं ये हम कल की वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि बहुत लंबा ये हमारा Definition है और इसमें हर एक Definition इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे समझ में आएगा तभी हम आगे CrPC में चीज़ों को समझ सकते हैं। तो आपको क्लास अच्छी लगे तो like the video, next class में मिलते हैं।